काकी मासा हम आ गए आपने हमें बहुत मिस्किया ना हमने भी आपको बहुत मिस्किया हम तो कल रात को ही लोटाए थे पर आप हमने आपका दूर बहुत ठक ठकाए बहुत आवाजे भी दी पर अपने दर्वाजा नहीं खोला लगता है आप गहरी नीन में थी काकी मासा आप हमें जूला जूलाई है ना आपका जूला वर्ल्ड का बेल जूला है अरे काकी मासा हमसे कोई गल्ती हुई है क्या जो आप हमसे बात नहीं कर रही है अगर ऐसा है तो आप हमें माफ कर दीजिये सौरी अरे ये तो बताती जाईए हमने ऐसी क्या गल्ती किये जो आप हमसे नाराज है ये रतंसा का कम रहा है अच्छा है आपके आहां रहने से धर्स असूर की परंपरा भी शुरू कर देंगे ठकरानी साथ अपना माई का अपने साथ लेकर आई है न वो अपने पिताजी को दहेश में लेकर आई है ये आपके का का सा हुकुम के लिए और ये नित्या बुआ सा उनके लिए और ये का कि सा हुकुम के लिए और ये है पापा साथ आप क्यूं आए यहां क्यूं हम आप दोनों को अकेले कैसे बेश सकते थे दिया बाईसा ये जानते हुए कि इस महल में आपको खत्रा है हमें तो आना ही था और जब तक सब कुछ ठीक नहीं हो जाता हम यहां से नहीं जाने वाले हम यहीं रहेंगे आपकी और दाता हुकुम की रक्षा के लिए आप दोनों की ठाल बन कर नहीं पापा साथ बात बात पर आपका अपमान होगा पापा साथ कैसे देख पाएंगे हम अरे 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 क्या हुआ दाता हुकुम आप रो क्यों रहें काकी मासा हमसे बात नहीं कर रही है वो हमसे कट्टी है आप से भी कट्टी कर ली ना काकी मासा ने कहते हैं भगवान अकल और शकल एक ही मात्रा में नहीं देता तो आप ज्यादा सुन्दर है या ज्यादा होश्यार है ठकरान सा ताता हुकुम जानते ही नहीं है हकीकत में परिया होती ही नहीं बस एक धोखा है इसलिए आप रो रही है ना आप रोएंगे तो दिया बाइसा भी रोएंगे आप इनके पती है ना और दाता हुकुम भी है तो चलिए पड़ो की तरह बात करके समस्या का हल निकालते हैं ठीक कह रहे हैं आप से सुर्शा देखे दिया अब हम भी नहीं दो रहें आप भी मत रोएं हाँ अब बोलिए आपकी काकी मासा आपसे नाराज नहीं उतास हैं हाँ उन्हें अमारे पापा हुकुम और माहा हुकुम की यादारी होगी और हमसे भी बहुत प्यार करती है काकी मासा और इसलिए यश्बनना हमेशा हमसे जगर से रहते हैं क्योंकि वो हमसे ज़ादा प्यार करती है ना और आप तो यश्बनना से मिले ही नहीं यश्बनना हमारे भतीजे हैं हम दोनों एक ही उमरके और हम दोनों बेस्ट प्रेंड है लेकिन अभी वो हमारे सेकंड बेस्ट फ्रेंड है क्योंकि अभी हमारी फर्स बेस्ट फ्रेंड दिया है ना आप जानते हैं ऐसे मसलों का हल सर्फ बेस्ट फ्रेंड के पास होता है आप बहुत ही अच्छे बाते करते हैं पापा हुकुम की तरह और जब भी हम कोई प्रॉब्लम में फस्ते हैं यश्श बनना हमारी मदद करते हैं एक मिनिट हम अभी आए अभी आप और मत रोना परिया रोते हुए नहीं मुसको राते हुए अच्छ लगती है मुसीबत अपना हल साथ में लेकर आती है भाई सा आपको मजबूत बनके रहना है पर पापा साथ जब भी आपको कोई ताना मारेंगे तो हमें बहुत तकलिफ होगी और फिर सब में आपकी क्या गलती है आप क्यू सहेंगे ये सब हम खुद पर उनके विवहार का आसर ही नहीं होने देंगे दिया भाई सा आपको याद है जब आप छोटी थी और आपको कभी चोट लग जाती थी तो आपकी मासा आपके घाव पर घी लगाती थी ताकि पानी का उस पर असर ना हो और आपको तकलिफ ना हो उसी तरह हमें खुद पर किसी का कोई असर नहीं होने देने वो लोग जो बोलते होने बोलने देजे हमें खुद को इतना मजबूत बना लेना है किसी भी तरह का तिरसकार या कोई भी अपमान हम पर बे असर साबित हो इस तरह और इस तरह चलिए अब तयार हो जाईए है आपकी मूँ दिखाई का वक्त हो रहा है दादी मासा से बीना पुछकर लव मैर्ज कर दी इस लिए दादी गुस्सा है और दादी को दिया का किसा भी नहीं पुसंद आइसे कैसे हो सकता है दिया तो आपकी मासा की कहानी की परी जैसी है अरे आप कुछ शमज़ते भी नहीं है रादी मासा को समझाना पड़ेगा ना दिया का किसा अच्छी है अरी आप दूनें क्या कर रहें चलिए बाहर जाईए हमें तैयार होंए जाईए जाएए हम अब ऐसा क्या करें कि काकी मा ऐसा दिया को अच्छी रड़की समझे जोकी इतने सारे किस के लिए ताता हुकुम ये सारे तौफे आपकी नए बींदनी और हमारे नए ठकराणी साथ की मूँ दिखाई के लिए है फिर हमारे लए भी होगा और और वेसे हमारे भी तो मूदिखाई होगी ना और हमने थे उनके साथ शाजी की है अच्छीर मूदिखाई सीफ दूलण की होती थे दूले की नहीं एपंफे पता है वो तो मैंजी मजाग करें था में भी नहता हमझती है जाए ताकु साथ एक मेंट रूको ना बोलिया वैसे है आपने अपनी पत्नी को मुझी खाई में क्या तफा दिया पत्नी को मुझी गज़िए में गिफ्ट देते हां हमने तुदिया के लिए कोई गिफ्ट ही नहीं दिया अरे रुकी हमारा सामान लेकर कहां जा रहे हैं आप लोग हुकुम कहा गया है किस ने कहा हम ने जा भाया काम कर रपड़ा वो के है ना आप क्या रीत होगी बेटी के सासरे में पड़े रहने की पड़ हमारे यहां ऐसा बेहुदा कोई रिवाज नहीं है मुह दिखाए की रसुम ठकरानी सा किये है आपकी नहीं घर में घणे महमान आवेंगे और जब वोने आपके बारे में पता चलेगा तो बेचती आपकी नहीं होगी क्योंकि बेचती उनी की होए है जिन की कोई इच्चत होए है और एक बार आप हमारी बेचती कर चुके हैं और दुबारा हम होणे नहीं देंगे आप जहें जो बोलीजे चुटे ठाकर साथ लेकिन हम न तो इस महल को छोड़के जाएंगे नहीं अपनी पैसा को जाड़ते थे हम चिद्धी है असानी से नहीं मानेंगे इसलिए आपको यहां से जाने के लिए नहीं कह रहे हैं पस आपका कमरा बदल रहे हैं घर से होटेल भेज रहे हैं आपको त्या भाईसा से दूर कैसे रहेंगे हम यह बिल्कुल ठीक कह रहा है सजण भाईसा नहीं संदी सा बोली ओखो या फिर घर ससुख घरों उचित रहेगो आप बिल्कों चिंता मत कीजिए भाई सा घर और होटेल एक हे बिल्डिंग से आपको अपनी भाई सा से दोर कौनी भेज रहे है आप जब चाहे ठकरानी सा से मिल सकते है आप अपने बाई सा के साथ में रहे लेंगे और लोगों को ये भी कौनी लगेगा कि आप अपने बाई सा के सासरे का खा रहे है बाई सा समधी होने के नातिया आप से ग्विनती है समाज के सामने दोनों घराने की नाक नीचे ना हो एड़ आगा तंड बेद आपको कोई पराज नहीं कर सकता होकुम दया कर सिकाल का मा सब कुछ ठीक है हां जी जी पापा साथ जो है अमारे साथ यहां हां जी जी मा सा और पापा सा ने हमारे लिए जो किया है उसके बारे में तो ठकरानी साथ आपके लिए चाहे जी जी आप जानती है अब कुछ ही समय में हमारी मुध दिखाई की रसम शुरू होने वाली है थैंक यू जी जी रखते हैं अब क्या पी रही हैं चाहे आपको चाहे पसंद है दिन में जब तक तीन से चार कप ना पी ले न हमारा दिन पूरा नहीं होता हमें भी पहले चाहे बहुत पसंद थी लेकिन फिर यश्च बनना ने हमें बताया कि जो ज्यादा चाहे पीता है उसका रंग सावला हो जाता है आप चाहे मत पीजे ने तो आप भी सावली हो जाएंगी ना प्लीज आप फिकर मत कीजे रतंसा हम सावली नहीं होंगे लेकिन यश्च बनना ने तो कहा है और यश्च बनना कभी जूट नी बोलते हम नी चाहते कि हमारी परी सावली हो अच्छा ठीक है नहीं पीते हम चाहे बस पामिस फ्रमस्ट प्रमस्ट खक्रानी सा, आप चलिए हमारे साथ, जी कहाँ, आज आपका पहला दिन है न तो, कुछ बदाएंगे हम आपको, चले, खक्रानी सा, आप जब आपने हम सब के साथ रहने का मन बना ही लिया है, तो हम आपको केसर महल के सारे टरडेशन्स के बारे में बताएंगे, आप उन सब को भी एकसप्ट कर लीजे, ओके? सो, मुध दिखाई की रसम से पहले, आटे का बनाए जो दिया है न, इसे ले जाकर हमारे हॉल में, हमारे पूरवजों के जितने भी तस्वीरे हैं, और सब को दिखाईए, पूजा कीजिए, अंडिस्टूड? रखिए? यहाँ यहाँ भी एकसा यहाँ वो ना हमारी बेस्मेंट का फोन है उसे अपने कपड़ों और जुल्री को लेके बहुत जादे कन्फ्यूजन है हम उनसे बात कर लेते हैं ठीक है आप यहीं रुकियेगा हलो लीजी दिये भाई साथ रतन बनना को आपके हवाले कर रहे हैं अब आप ही समाली है हमारे कोरसा को हमें पूरा परोसा है कि सिर्फ आप यह कर सकती है जब आप रतन सा की रक्षा करेंगी यह संदूर आपकी रक्षा करेगा कर दो झाल झाल प्रॉब्सक्राइब।